नमस्कार मित्रों, मैं हूँ आपके साथ अशोक वर्मा। आप देख रहे हैं TV20 NEWS. बने रहिए हमारे साथ। अब खबरों की करते हैं शुरुआत।
और आज women teachers association of Uttar Pradesh यानी उत्तर प्रदेश महिला शिक्षक संघ जिलाधिकारी को अपनी विभिन्न मांगों को लेकर एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि गर्भवती महिला कर्मी को कार्मिक की चुनाव ड्यूटी न लगाई जाए। गर्भवती महिलाएँ ऐसी ड्यूटी करने में असमर्थ होती हैं। ऐसी परिस्थितियों में महिला कार्मिक अपने ऊपर मनोवैज्ञानिक दबाव का अनुभव करती हैं, जिससे जच्चा बच्चा दोनों का स्वास्थ्य प्रभावित होता है और नियोजित चुनाव ड्यूटी में उनके द्वारा अपेक्षित सकारात्मक सहयोग संभव नहीं हो पाता है। तो ये दूसरी मांग में उन्होंने कहा है कि ऐसी महिला कार्मिक जिनके छोटे शिशु होते हैं, उनकी ड्यूटी लगा देने से छोटे शिशुओं के कारण कार्य दक्षता प्रभावित होती है। चिकित्सकों के अनुसार छोटे शिशुओं को समय से स्तनपान न कराने से ऐसी महिला कार्मिक की मानसिक व शारीरिक अवदशा समन्वित नहीं हो पाती है और शिशु स्तनपान के अभाव में भूखा रह जाता है। तो ये तीसरी मांग में शिखा मौर्य ने कहा है कि एकल अभिभावक यानी सिंगल पेरेंट्स कार्मिक की ड्यूटी न लगाई जाए। और चौथी मांग उन्होंने भी कहा है कि ऐसे क्रमिक जो अट्ठावन वर्ष की आयु पूर्ण कर चुके हैं, उन्हें चुनाव जैसे महत्वपूर्ण कार्य में नियोजित न किया जाए। अट्ठावन वर्ष की आयु की अवस्था में अधिकांश कार्मिक डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर आदि से आदि रोगों से ग्रस्त हो जाते हैं, जो उनके लिए खतरनाक होता है। तो वही पांचवी मांग में शिखा मौर्य ने बताया कि ऐसे कार्मिक जो असाध्य बीमारी से ग्रसित हैं एवं गंभीर शारीरिक अक्षमता के कारण चुनाव ड्यूटी को प्रभावी रूप से करने में असमर्थ हों, ऐसे कार्मिकों की भी ड्यूटी चुनाव में न लगाई जाए। तो वहीं छठवीं मांग में शिखा मौर्य ने बताया कि निर्वाचन के समय उत्तर प्रदेश में निर्वाचन कार्मिकों की पार्टी पोलिंग स्टेशन पर ले जाने हेतु ट्रकों का भी प्रयोग किया जाता है। आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूर्ण होने के उपरांत जब भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, ऐसी परिस्थितियों में लोकसभा व विधानसभा चुनाव पार्टियों को मतदान स्थल तक भेजने हेतु चुनाव कार्मिकों को ट्रकों से ले जाना औचित्यपूर्ण नहीं है। ऐसे कार्मिकों को मालवाहक से वाहन सुविधा उपलब्ध कराई जाए। और क्या कुछ कहा मीडिया से हुई बातचीत में जिलाध्यक्ष शिखा मौर्य ने, आपको सुनवाते हैं।
मैं शिखा मौर्य, जिलाध्यक्ष उत्तर प्रदेश महिला शिक्षक संघ AZAMGARH की तरफ से, और आज हम लोग जिलाधिकारी महोदय को निर्वाचन से संबंधित एक ज्ञापन देने आए हैं कि कुछ ऐसे जो कार्मिकों की ड्यूटी लगती है तो उनकी कुछ ऐसी परिस्थितिजन्य दक्षताएँ होती है जिसकी वजह से निर्वाचन कार्य प्रभावित होता है, जिसमें कि हमने मांग किया है कि जो गर्भवती महिलाएँ हैं या जिनके छोटे बच्चे हैं तीन वर्ष से कम आयु के, या जिनकी आयु अट्ठावन वर्ष से ज़्यादा है और तमाम तरह के रोगों से पीड़ित हैं, उनकी ड्यूटी ना लगाई जाए और ऐसे भी कार्मिकों की ड्यूटी ना लगाई जाए जो सिंगल पेरेंट हैं। तो हमारी ये मांग है, हमने जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से निर्वाचन आयोग को एक लेटर पत्र प्रेषित किया है कि ऐसे ही महिलाओं और ऐसे पुरुषों की ड्यूटी न लगाई जाए।